हेलो व्हाट्सअप गाइस, सबसे पहले आप ये जो एक एग्जांपल है आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। इस एग्जांपल को अगर आप समझ लेते हो तो आपको पूरा आइडिया आ जाएगा कि ये useCallback hook क्या है, इसको हमें कब एंड क्यों यूज़ करना चाहिए। इससे पहले मैंने React.memo and then useMemo hook के ऊपर कंप्लीट वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, उसको अभी तक चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। आज ये उसका तीसरा भाई है useCallback hook, मैं आपको समझाता हूँ, ध्यान से देखिएगा। देखने में फिलहाल अभी आपको एक सिंपल काउंटर एप्लीकेशन लग रहा होगा, बट जिसको आई मीन बट इसको क्रिएट करने के लिए मैंने जो कोड लिखा आपने लाइफ में वो कोड नहीं देखा होगा। मैं थोड़ी देर में दिखाता हूँ, लेकिन हो क्या रहा है मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। यहाँ पे on the right hand side आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, है ना, दिखा भी रहा है आपको, that is rendering button increment, rendering button decrement, ठीक है। तो द मोमेंट मैं इंक्रीमेंट पे क्लिक करता हूँ तो वो वापस से चला एंड मुझे इंक्रीमेंट इनसाइड करके भी एक कंसोल दिखाई दे रहा है। एंड then जब मैं डिक्रीमेंट पे क्लिक करता हूँ तो वो इंक्रीमेंट इनसाइड तो मुझे नहीं दिखेगा क्योंकि वो तो इंक्रीमेंट फंक्शन के अंदर था, बट हाँ डिक्रीमेंट के अंदर मैंने कुछ लिखा नहीं इसलिए वो दिखाई नहीं दिया। बट स्टिल हर बार हर बार मुझे ये rendering button increment, rendering button decrement क्यों आ रहा है, क्यों आ रहा है ये मुझे? एंड मैं आपको अब बताता हूँ इसके पीछे का रीज़न एंड क्यों यहाँ पे useCallback hook हमारे लिए लाइक एकदम लाइफ सेवर वाला काम करने वाला है, ठीक है। ध्यान से देखना इस कोड को मैंने कैसे लिखा पहले तो वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। This is our div, this is our component, जिसके अंदर एक एच वन है जो काउंट की वैल्यू इस तरीके से अपडेट हो रही है। एंड यहाँ पे ये जो बटन आपको दिख रहा है ना, ये नॉर्मल एच टी एम एल tag नहीं है फिलहाल तो आप, आप यहाँ पे क्या एच टी एम एल बोलोगे, जे एस एक्स टैग नहीं है, ये कंपोनेंट है, ठीक है। एंड इस कंपोनेंट को ठीक उसी पेज, उसी कंपोनेंट के अंदर ही मैंने क्रिएट की हुई है। एंड अगर मैं फोल्डर स्ट्रक्चर बताऊं, अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हो तो मैं हर बार आपको ये दिखाता हूं ताकि आपको भटकना ना पड़े। मेमो के अंदर आ, हमने ये बेसिकली जो दो पार्ट है, ये हमारा React.memo फंक्शन था। कल की वीडियो में useCallback देखा, आज का वीडियो है हमारा useCallback dot J S X. And हर एक का जो फर्स्ट लेटर है वो मैं कैपिटल कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि ये कंपोनेंट है ना कि, एंड आप स्मॉल लिख भी नहीं सकते, ठीक है। तो आ, हमारा जो सेम आ, ये useCallback कंपोनेंट है वहीं पर ही मैंने इस कंपोनेंट को क्या की है, डिफाइंड किया हुआ है। अब क्या हो रहा है यहाँ पे, ये थोड़ा सा आपको बड़ा लग रहा है फॉर द टाइम बीइंग, ये जो पर्टिकुलर पार्ट है इसको आप भूल जाओ, ठीक है, इसको आप भूल जाइए। अब आपको देखो, अब ये अब ये सिंपल सा बस इतना ही एक छोटा सा कंपोनेंट है, बटन कंपोनेंट अब इतना छोटा हो गया, ठीक है। अब इस बटन कंपोनेंट में क्या हो रहा है, एक चीज़ ध्यान से देखिए, मैं एक प्रॉप्स पास कर रहा हूँ, ऑन क्लिक कोई इवेंट नहीं है, ये आपका एक प्रॉप है जिसके अंदर जो मैं वैल्यू पास कर रहा हूँ वो भी कोई नॉर्मल वैल्यू नहीं है, वो एक आपका फंक्शन है। तो चाइल्ड कंपोनेंट के अंदर मैं एक प्रॉप पास कर रहा हूँ जिसके अंदर मैं एक फंक्शन पास कर रहा हूँ एज अ वैल्यू, एंड उसके अंदर मैंने ये नॉर्मल कुछ वैल्यू लिखी। अब React में जब भी कोई कंपोनेंट होता है, ठीक है, उसके अंदर आप कुछ भी लिखते हो उसको आप कैसे गेट करोगे, बताइए। ऑब्वियसली उसको हम गेट कर सकते हो with the help of this children keyword. And रही बात प्रॉप्स की, इधर you can directly write props और आप डायरेक्टली डिस्ट्रक्चरिंग कर सकते हो। दैट्स वाई ऑन क्लिक मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब बटन को हमें रिटर्न करना है। अब एच टी एम एल का बटन तो नॉर्मली होता है ना, तो बटन अब दिस टाइम ये वाला जो ऑन क्लिक है ये है आपका एक्चुअल इवेंट कि जब भी कोई इस बटन पे करेगा क्लिक तो ये जो फंक्शन है उसको चलाओ। अब ये जो ऑन क्लिक है वो बेसिकली ये वाला ऑन क्लिक है गाइस, ये वाला मैं आपको बताऊं तो ये वाला ऑन क्लिक है। एंड ये ऑन क्लिक क्या है, अपना वो बटन इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट वाला फंक्शन। एंड चिल्ड्रन में बेसिकली अदर फर्स्ट टाइम अपने को इंक्रीमेंट आएगा, सेकंड बटन आपका यहाँ पे डिक्रीमेंट वाला बनेगा। मैंने कहा था ना ये कोड आपने देखा नहीं होगा, बट ये समझना जरूरी है। अब यहाँ पे सब कुछ तो सही है, प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, एंड useCallback hook की हमें क्या नीड है यहाँ पे, आप ध्यान से देखना फिर से one more time. I hope code तो अब आपको इस समय पता चल गया। एंड हाँ देखो कितना फीका लग रहा है ये। मैंने यहाँ पे क्या किया हुआ था, मैंने इस बटन पे टेलविंड सी एस एस यूज़ की थी, वो भी कंडीशनल टेलविंड सी एस एस, जहाँ पे चिल्ड्रन की वैल्यू अगर इंक्रीमेंट है तो बैकग्राउंड कलर ग्रीन करो, एल्स रेड रहने दो। अब ये करूँगा तो ऐसा हो गया, ठीक है। ध्यान से देखना, जब जब मैं क्लिक कर रहा हूँ ना, ये जो rendering button increment, rendering button decrement, ये पता क्या है, ये मेरा ये कंपोनेंट है। यार आप हर बार इस बटन को अगर मैं क्लिक करो तो आप इसको कॉल क्यों कर रहे हो भाई, क्यों कॉल कर रहे हो बार बार इसको, आप क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो? समझ रहे हो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ? ऐसा तो कुछ आ, हवा एकदम स्पेशल तो कुछ था नहीं यहाँ पे, हम क्यों इसको बार बार रिक्रिएट कर रहे हैं? तो इस तरीके से अगर कोई भी कंपोनेंट को अगर आपको री रेंडर करने से बचाना हो, उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं बताइए? Perfect, memo, React.memo. तो इसको मैं मेमो के अंदर डाल दे रहा हूँ, ताकि जब तक इस कंपोनेंट का अपना खुद का एक्चुअल कोई प्रॉप्स चेंज ना हो तब तक आप इसको रेंडर मत करो, ठीक है। आई होप अब आपको पता चल गया, मेरे लास्ट के चार वीडियो देख के आपको पूरा आइडिया आ गया। आप लाइव में नहीं बोलोगे मेमो कब यूज़ करना है, useMemo हुक कब यूज़ करना है, एंड आज इस वीडियो देख के पता चल जाएगा useCallback hook कब यूज़ करना है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, ये जो बेसिकली ये सिलेंडर का प्रॉब्लम है, कोई एरर नहीं है ये, तो मैं इसको फिलहाल के लिए डिसेबल कर दे रहा हूँ, ठीक है। अब ऑल राइट परफेक्ट, ध्यान से देखना, मैंने मेमो लिख दी, इट मीन्स कि अब ये फालतू का एटलीस्ट री रेंडर तो भी नहीं होगा। ये पर्टिकुलर री रेंडरिंग बटन चिल्ड्रन लिखा है मैंने यहाँ पे, इधर इंक्रीमेंट हो गया तो डिक्रीमेंट हमें पता चल जाता है। इसको हटा रहा हूँ, एक बार रिफ्रेश करो, ओ माय गॉड ये क्या हो गया, ओ माय गॉड, देखो आप देख रहे हो भाई, मैंने मेमो यूज की उसके बाद भी मुझे क्यों मिल रहा है ये, ये तो गड़बड़ हो गई, गड़बड़ हो गई है। कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मेमो लिखने के बाद भी आपको useMemo की नीड पड़ती है ताकि वैल्यूज़ को आप ऑप्टिमाइज कर सको, एक्सपेंसिव कैलकुलेशंस को आप ऑप्टिमाइज कर सको, ऑब्जेक्ट को आप ऑप्टिमाइज कर सको। लेकिन useCallback hook कब काम आता है? जब आपको फंक्शन को ऑप्टिमाइज करना पड़े, समझे?
मतलब useCallback and useMemo kind of similar. useMemo आपके वैल्यूज़ को ऑप्टिमाइज करना है, बेसिकली एक फंक्शन है उसके अंदर जो वैल्यूज़ है उसको ऑप्टिमाइज करने के लिए आपका useMemo, वो कंप्लीट फंक्शन को ऑप्टिमाइज करना हो तो useCallback. अभी हमारे केस में तो वो, अ, फंक्शन को ही ऑप्टिमाइज करना पड़ेगा ना, क्योंकि मेमो लिखने के बाद भी मेरा जो चाइल्ड कंपोनेंट है वो रेंडर हो रहा है। देखो ना यहाँ पे मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, प्रोफाइलर डेप्स के अंदर गया, मैं इसको रन कर रहा हूँ, ख़त्म। इसको मैं स्टॉप कर देता हूँ, देखना ध्यान से क्या होता है। ये देखो, देखा useCallback तो आपको मालूम है, ये तो हमारा क्या है, ये तो मेरा एक्चुअल कंपोनेंट है। एंड ये क्यों रेंडर होता है, क्योंकि एक हुक चेंज हो रहा है, ऑब्वियसली आपका वो चेंज हो रहा है ना काउंट हुक, तो ये तो रेंडर होगा। लेकिन भाई साहब आपने इसको क्यों रेंडर कर, करवा दिया? ये देखो ना अपना वो आ, क्या था बटन कंपोनेंट, मैं नाम भूल गया थोड़ी देर के लिए। ये क्यों रेंडर हुआ? Because prop changed on click. यहाँ पे आप देख सकते हो। इसका मतलब ये हुआ कि कल की वीडियो में मैंने जब ये बताया, जब आप ऑब्जेक्ट को एज अ प्रॉप्स पास करते हो एंड दो आप अगर मेमो लिखते भी हो, ये क्या चेक कर रहा है कि इस पर्टिकुलर कंपोनेंट का प्रॉप्स चेंज हुआ या नहीं। अगर नहीं हुआ तो वो इस कंपोनेंट को रेंडर नहीं होने देता। लेकिन फिर भी ये रेंडर कैसे होने दे दिया मेमो ने, क्यों होने दिया? बिकॉज चाहे वो ऑब्जेक्ट हो, कल की वीडियो में आज की वीडियो में फंक्शंस है, तो गाइस जब भी आप इस तरीके से फंक्शन को अगर एज अ प्रॉप्स पास करते हो तो अगेन उसका जो रेफरेंस है वो चेंज हो ही जाता है। एंड द मोमेंट मेमो का काम ही है कि रेफरेंस चेक कर रहा है, वो डायरेक्टली प्रॉप्स थोड़ी चेक करेगा, वो रेफरेंस चेक कर रहा है कि इससे पहले जो रिक्वेस्ट आया था एंड अभी जो रिक्वेस्ट आया दोनों के बीच का प्रॉप्स बेसिकली रेफरेंस सेम है या नहीं। रेफरेंस अलग मिला मतलब नहीं, कुछ तो चेंज हुआ है, तो इसलिए वो चल जा रहा है। तो अब यहाँ पे मुझे ये बताना होगा नहीं ये जो फंक्शन है ये कांस्टेंट है, ये जो फंक्शन है इसमें कुछ ऐसा चेंज वाला कुछ सिनेरियो है ही नहीं, ये तो नॉर्मल से एक फंक्शन है, अब इसको ऑप्टिमाइज़ कीजिए। तो अब मुझे इस फंक्शन को ऑप्टिमाइज़ करना है एंड अगर मैं ऑप्टिमाइज़ कर देता हूँ तो इसका एक जो रेफरेंस है स्टैटिक हो जाएगा एंड मेमो को कभी लगेगा भी नहीं अच्छा हाँ यार ये तो वही तो फंक्शन है, पुराना फंक्शन, समझ रहे हो। तो useCallback hook का सिंटेक्स भी सेम ही है। तो useCallback आपका call back syntax and here we have a dependency array, ठीक है, इस तरीके से नाम ये ना useCallback <laughs> ठीक है। तो uh, अब ध्यान से देखना, ये जो पर्टिकुलर पार्ट है इसके अंदर मैं चलूँगा एंड ये जो कंप्लीट आपका कोड होगा एंड आई गेस या इतना ये वाला पार्ट, इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। अब ये जो पट, इसको फिलहाल मैं कमेंट कर रहा हूँ, ये जो भी वैल्यू आया होगा उसको मैं इस तरीके से पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। सो सिंपल, कुछ नहीं किया। जो पहले इंक्रीमेंट फंक्शन के अंदर मैंने लिखा था, अब उसको useCallback जो कॉल बैक का जो फंक्शन है उसके अंदर लिख दिया, एंड डिपेंडेंसी एरे मैंने यहाँ पे रखी हुई है, ठीक है। सबसे पहले मैं डिक्रीमेंट पे क्लिक करूंगा, rendering button decrement, oh my god, increment function recreate नहीं हुआ। मैं फिर से रिफ्रेश कर रहा हूँ। अब अगर मैं आ, इसको मैं हटा दूँ, देखो फर्स्ट टाइम तो ऑब्वियसली चलेगा, ठीक है, बट अब इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ, increment inside rendering button decrement, देख रहे हो क्या हो रहा है यहाँ पे? फ़ायदा ये हो रहा है कि द मोमेंट मैंने इस फंक्शन को ऑप्टिमाइज कर दिया, अब ये जो है हमारा ये जो कंपोनेंट है उसको अब इसने सेव कर दिया बार बार रिक्रिएट री रेंडर होने से। सिंपल। अब ये वाला पर्टिकुलर देखो कॉल ही नहीं हुआ, द मोमेंट इसको मैंने ऑप्टिमाइज कर दी उसने इसको अब कॉल नहीं किया, सिंपल, राइट। अब यही सेम चीज़ जो है कॉपी करूँगा, इक्वल टू ये कर दूंगा, है ना। आ, अब बस यहाँ पे मुझे माइनस ही तो करना है, इसको मैं कमेंट कर दूंगा, ठीक है। एंड आ, इसको भी मैं यहाँ पे डिक्रीमेंट इनसाइड कर देता हूँ। अब ध्यान से देखना, अब चाहे कुछ भी हो जाए, increment decrement increment decrement increment decrement, खत्म। I know guys, अब यहाँ पे आपको देख के लग रहा होगा यार चलो जो फंक्शन था हमारा चाइल्ड कंपोनेंट उसको तो हमने री रेंडर होने से बचा लिया, लेकिन इसमें useCallback hook का ऐसा क्या रोल था, right? Like obviously like role तो था, तगड़ा रोल था वो तो, है ना, कि हमने फंक्शन को मेमोइज किया, ऑप्टिमाइज किया। अब चलो मेमोइज ना बोल के मैं ऑप्टिमाइज बोल रहा हूँ, जिसके चलते अब ये जो पर्टिकुलर कंपोनेंट है बार बार री रेंडर तो भी नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी जब भी मैं क्लिक कर रहा हूँ तो इंक्रीमेंट इनसाइड डिक्रीमेंट इनसाइड तो मुझे मिल ही रहा है। तो फंक्शन के साथ क्या हुआ मैं बताता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। तो हुआ ये कि अब आपको तो लग रहा होगा useCallback लिखने के बाद भी फंक्शन तो वैसे का वैसे ही है, वैल्यू मुझे आ रहा था, बट ऐसा नहीं है। हो क्या रहा है, अगर आपने useCallback hook नहीं लिखा होता, समझ रहे हो, तो हर बार हर बार जब भी हमारा कंपोनेंट रेंडर हो रहा है, आपका ये जो इंक्रीमेंट फंक्शन हो या ये डिक्रीमेंट फंक्शन हो, इसका एक न्यू इंस्टेंस क्रिएट होता हमारी मेमोरी में। एंड जब वो न्यू इंस्टेंस क्रिएट हो रहा था तो उसका रेफरेंस हमें मिल रहा था, बेसिकली उसका रेफरेंस हमारा ये कोड लेके हमारे बेसिकली यूआई पे वो हमें दिखा रहा था, समझ रहे हो। हर बार एक न्यू इंस्टेंस, हर बार एक ऑब्जेक्ट वापस से रिक्रिएट हो रहा था, दैट्स वाई ये हमारा मेमो लिखने के बाद भी काम नहीं किया ना, उसने तो क्लियर बोल दिया हाँ ये फंक्शन हर बार अलग अलग फंक्शन है, जबकि फंक्शन तो हर बार यही तो थे, राइट। बट द मोमेंट हमने useCallback hook लिखा, इसने सबसे पहले तो हमारे इंक्रीमेंट एंड डिक्रीमेंट फंक्शन को क्या किया, मेमोइज किया। इसका मतलब ये कि हर बार जो ये रिक्रिएट हो रहे थे ना, अब उसने इसको बचा लिया। एंड इनका स्टार्टिंग में अब क्या करता है, वो एक इंस्टेंस बना देता है। इंस्टेंस तो फर्स्ट टाइम तो बनेगा ही बनेगा, एक बार वो इंस्टेंस बना, दैट्स वाई आपको for the very first time ये तो दिखता ही है, फर्स्ट टाइम तो ये तो दिखेगा, लेकिन उसके बाद सेकेंड टाइम आपको नहीं दिख रहा, खाली उसके अंदर जो कंसोल है वो आपको दिख रहा है। एंड जब जब मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ ना, तो हर बार ऑब्वियसली काउंट की वैल्यू चेंज होती है, ये री रेंडर होता है। लेकिन अब after using useCallback hook, दो ये री रेंडर हो रहा है कंपोनेंट, लेकिन मेरे ये जो दो फंक्शंस है ये रिक्रिएट नहीं होते हैं, इनका ऑलरेडी एक इंस्टेंस बन के रेडी है। अब आप जब भी इसको क्लिक करोगे तो उस इंस्टेंस का जो डेटा है बेसिकली हम उस इंस्टेंस के साथ खेल रहे हैं। सिंपल, अब गाइस आप इतना ही समझ लीजिए फिलहाल के लिए, हम उस इंस्टेंस के साथ अब यहाँ पे खेल रहे हैं। ये बार बार रिक्रिएट होकर अलग अलग जगह पे स्टोर हो रहा है, उसका रेफरेंस हम लेके उसके साथ नहीं हो रहा है। आई होप आप समझ गए, राइट। ऑब्वियसली हमारा काम हो गया। अब अगर आप इसको नहीं लिखते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं था, but yes this is where you can use your useCallback hook and with a memo function also. दोनों के मिला के अब आपका ये काम कितना ईजी हो गया, देखो समझ रहे हो। चलो एक काम करते हैं, यहाँ पे भी हम चलते हैं, not over here, over here profiler, ठीक है। इसको मैं काट रहा हूँ, ये मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं अगेन यहाँ पे चलता हूँ, मैंने उसको स्टार्ट कर दी एंड या दिस इज इट. अब आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि बात ही ख़त्म। ये देखो ना, useCallback hook एक बार चला होगा एंड uh, उसके बाद ये जो मेरा कंपोनेंट uh, था डिड नॉट री रेंडर, हमने दुनिया को बचा लिया, राइट। कल के दिन मैंने useMemo हुक की मदद से आपको रेंडर होने से बचाया, आज के दिन मैंने आपको useCallback hook की मदद से दिखाया कैसे आप इसको बचा सकते हो। एंड दूसरा यही है कि इसको जो रिक्रिएशन वाला जो पार्ट है उसको भी हमने सेव कर लिया। सो गाइस कैसा लगा आज का वीडियो? था ना बहुत ही ज़्यादा ऑसम, है ना। तो I hope guys React dot memo, useMemo and then useCallback hook आपको बहुत अच्छे से आइडिया आ गया होगा। एंड useCallback hook आपके फंक्शन को ऑप्टिमाइज करने के लिए, useMemo आपके वैल्यूज़ को ऑप्टिमाइज करने के लिए, React.memo आपका जो चाइल्ड कंपोनेंट है उसको फालतू का री रेंडर होने से बचाने के लिए, अनटिल एंड अनलेस उसमें अगर कोई प्रॉप चेंज ना हो तो, ठीक है। एंड या दिस इज इट, यही था आपका useCallback function. Guys अगर कुछ भी डाउट हो तो let me know in the comment section. And please video पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के share. Next target is seven lakh subscriber and please subscribe कर दीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन, एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। सो गाइस मिलता हूँ कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.